नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel exam warriors में। मैं दोस्तों आप लोगों के सामने एक सूचना लेकर के आया हूँ, एक महत्वपूर्ण सूचना लेकर के आया हूँ। खास करके ये सूचना जो है आप लोगों को BPSC Bihar public service commission की जो प्री एग्ज़ाम होने वाली है अप्रैल, लास्ट अप्रैल में, उसको लेकर के आया हूँ। मैं आप लोगों के साथ कुछ वैसे प्रश्नों का संग्रह लेकर के आया हूँ जिसमें आप जल्दी से जल्दी कम से कम समय में क्या कर सकते हैं, एक बार रिवीजन कर सकते हैं, फटाफट रिवीजन कर सकते हैं। तो मैं कुछ एक हज़ार ऐसे प्रश्नों, लगभग एक हज़ार से ऊपर, एक हज़ार से ऊपर ऐसे प्रश्नों का संग्रह लेकर के आया हूँ जो आप एक वन लाइनर के तौर पे आप फटाफट रिवीजन कर सकते हैं, जल्द से जल्द कर सकते हैं। ये सभी प्रश्न जो है आपको एक अच्छे विशेषज्ञों के द्वारा तैयार किया गया प्रश्न है। एक अच्छे बुक का जो है आपको संग्रह दिया जा रहा है जिसमें आप एक, इसमें कोई डाउट नहीं है कि ये जो प्रश्न जो है आपको एक विशेषज्ञ के द्वारा तैयार किया गया है। तो आप लोगों के सामने, आप लोगों के साथ मैं ऐसे ही प्रश्नों को प्रत्येक दिन पचास पचास प्रश्नों को कराने का कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप आसानी से एक महीने के अंदर बहुत सारे बिहार से संबंधित खास करके जितने भी प्रश्न हों उन सभी प्रश्नों को आसानी से कर सकें। तो मैं आज से ये सेशन शुरू कर रहा हूँ ताकि हम लोग एक हज़ार जो हमारे पास प्रश्न जो हैं उन सभी प्रश्नों को आसानी से कर सकें। और एक चीज़ और मैं बताऊंगा कि आप लोग ये वीडियो को जैसे ही देखेंगे वो आप लोग अपना हमारे कमेंट बॉक्स में अपना विचार भी शेयर ज़रूर करें कि क्या है जो हम मैं करा रहा हूँ ये प्रश्न आप लोग सब तैयारी करते हैं, आप आप लोग सब जो है एक अच्छे लेवल तक पहुँच चुके हैं चुके हैं तब तो bpsc के जो है फॉर्म भर रहे हैं या bpsc की तैयारी कर रहे हैं। तो आपकी जो सोच है, आप जो पढ़ते हैं उस चीज़ों को देखते हैं, तो आप जो प्रश्न को जैसे ही पढ़ेंगे देखेंगे हमारा वीडियो को तो आप अंदाज़ लगा सकते हैं कि हाँ ये प्रश्न जो है क्या हमारे आने वाले जो है एग्ज़ाम के लिए क्या सही है, हमारे फ़ायदा पहुँचा सकता है कि नहीं पहुँचा सकता है। तो आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद हमारे कमेंट बॉक्स में आप लोग अपना विचार ज़रूर शेयर करें ताकि मैं भी और इसको बेहतर करने का कोशिश कर सकता हूं। आप लोग अपना विचार देंगे कि यहाँ इसमें और क्या किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है और इसको और कैसे बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। तो हम मैं आज से आप लोगों के साथ पचास पचास प्रश्न डेली कराने का कोशिश करूँगा। तो आइए हम देखते हैं आज से मेरा पहला प्रश्न क्या है उसको देखेंगे। पहला प्रश्न है, एक प्रांत के रूप में बिहार को बंगाल से कब अलग किया गया? एक प्रांत के रूप में हम जैसे हम लोग आमतौर पर तो हम बिहार को राज्य बोल देते हैं, लेकिन आप लोग सब पढ़े होंगे कि राज्य कहलाने के लिए चार अलग अलग तत्वों की ज़रूरत होती है, जिसमें है जनसंख्या है, क्षेत्र है, सरकार है, संप्रभुता है। संप्रभुता जो है आपको प्रांतों के पास नहीं होती। संप्रभुता करने का अर्थ होता है कि जैसे भारत सरकार के पास संप्रभुता है, भारत सरकार अपना डिसीजन खुद से लेती है, न उसके ऊपर कोई दबाव है, न किसी देश का जो है किसी देश के अंडर में है। लेकिन राज्य क्या होते हैं, आपको स्वतंत्र नहीं होते हैं। राज्य के ऊपर क्या होते हैं, केंद्र होती है, वो डिसीजन लेती है। तो राज्यों के पास क्या होती है, संप्रभुता नहीं होती है। लेकिन हम आमतौर में बोलते हैं बिहार राज्य है, उत्तर प्रदेश राज्य है, लेकिन हम देखें तो क्या है, पॉलिटिकल साइंस के विषय में देखें तो बिहार क्या है, एक प्रांत के रूप में है। तो उसी जो है यहाँ पे लिखा गया है एक प्रांत के रूप में बिहार का जो गठन कब किया गया था या बंगाल से कब अलग किया गया था, तो एक अप्रैल उन्नीस सौ बारह को किया गया था। जिस समय हमारा आज का आपको हो गया झारखंड, आज का उड़ीसा, ये सभी हमारे साथ थे उस समय। उड़ीसा की बात करें तो उड़ीसा हमसे बिहार से कब अलग हो गया, उन्नीस सौ छत्तीस में। जबकि झारखंड की बात करें तो झारखंड हमसे कब अलग हो गया, दो हज़ार ईस्वी में। पंद्रह नवंबर दो हज़ार को झारखंड का एक अलग राज्य के रूप में गठन किया गया। ये अगला प्रश्न है, एक पीरा चौर कहाँ अवस्थित है, तो ये कहाँ पे है, आपको किशनपुर में है। क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का कौन सा स्थान है? पूरे राज्य में बात करें तो अभी वर्तमान में कितने राज्य हैं, अट्ठाईस राज्य, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, जिसमें बिहार का स्थान कहवा है, तो बिहार का वर्तमान में स्थान जो है आपको बारहवां स्थान है। तेरह नहीं, इसको बारहवां स्थान कर लीजिए, क्योंकि ये पहले का प्रश्न है जो जम्मू कश्मीर राज्य हुआ करता था, तो आज जम्मू कश्मीर दो भागों में टूट गया है और दो नए केंद्र शासित प्रदेश का गठन किया जा चुका है। आगे देखेंगे, एशिया की सबसे बड़ी गोखुर झील, ठीक है, एशिया की सबसे बड़ी गोखुर झील कौन सी है, तो कावर झील है। आपको प्रश्न पूछा जा चुका कई एग्जामों में कि कावर झील डायरेक्ट भी पूछा जाता है, कावर झील कहाँ है, तो आपको बेगूसराय में है, जो कि एशिया की सबसे बड़ी गोखुर झील है। धर्मपाल के बोध गया से प्राप्त पाषाण अभिलेख में किस व्यक्ति का उल्लेख है जिसने बोध गया में एक शिव मंदिर का निर्माण करवाया है? तो शिव मंदिर का निर्माण कराया है, उसका उल्लेख किसका है, केशव का है। एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला कब और किस स्थान पर आयोजित किया जाता है? तो ये पूरे एशिया में सबसे बड़ी मेला है। और किस चीज़ की मेला है, तो आपको यहाँ पे पशु का मेला है। यहाँ पे पूरे एशिया में सबसे ज़्यादा पशुओं का बड़ा मेला है, तो आपको है यह नाम क्या है, सोनपुर मेला, जो कहाँ पे स्थित है, बिहार में स्थित है। ठीक है, ये कब लगता है, तो आपको कार्तिक पूर्णिमा को लगता है। आपको इंग्लिश महीना की बात करें तो नवंबर के आसपास ये मेला का आयोजन किया जाता है। अब इसका जो है सोनपुर का नाम, इसका नाम भी है हरिहर क्षेत्र मेला, इसका भी ध्यान रखिएगा। इस पशु मेला का नाम क्या है, हरिहर क्षेत्र मेला नाम है। बिहार में रेल पहिया कारखाना किस स्थान में अवस्थित है? तो बिहार में रेल पहिया कारखाना कई अलग अलग स्थानों पर है, जिसमें आपको बेला है, दरियापुर है और सारण छपरा में स्थित है।
पाल युगीन कलाकार धीमन और उसके पुत्र विठल पाल कहाँ के निवासी थे? तो ये सब ये निवासी कहाँ के थे? नालंदा नालंदा जिला के, ठीक है, जो अभी एक अलग राज्य आपको जिला के रूप में इसको गठित किया गया है, नालंदा के सब आपको निवासी थे। आगे देखेंगे, मार्च 2016 के अंत तक बिहार में व्यावसायिक बैंकों की कुल संख्या कितनी थी? ठीक है, तो ये डाटा आपको पुराना हो गया होगा, इसको जो है आपको पढ़ना जरूरी नहीं है, इसको छोड़ दीजिए। धातु से बने सिक्के सर्वप्रथम किस काल में पाए गए? तो धातु के बने, धातु के सिक्कों की सबसे पहली बार जो है आपको प्रचलन जो हुआ था वो आपको बुद्ध काल में हुआ था। अब बुद्ध काल के कब थी? तो आपको छठी शताब्दी ईसा पूर्व के पास भी थी। रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख के अनुसार किस पर्वत पर सुदर्शन झील का निर्माण कराया गया था? ठीक है, ये ये जो है आपको किस पर्वत पर, तो आपको उज्जयंत पर्वत, जो कि कहाँ पे है? आपको गुजरात। डायरेक्ट पूछा जाता है आपसे कि रुद्र ये जूनागढ़ अभिलेख जो है कहाँ पे स्थित है या इसका क्षेत्र पूछ लिया जाता है, तो जूनागढ़ अभिलेख आपको भारत के पश्चिमी हिस्सा में है, जो कि गुजरात वाले एरिया में है। इससे संबंधित शासक कौन था? तो आपको रुद्रदामन था। खादर मिट्टी के किस तत्व में कमी पाई जाती है? खादर मिट्टी में किस तत्व की कमी पाई जाती है? तो खादर जो मिट्टी होती है, जलोढ़ मिट्टी को हम दो भागों में बांटते हैं, एक खादर और एक बांगर। ठीक है, तो नई जलोढ़ मिट्टी जो होती है वो खादर होती है। अब ये काफ़ी जो है कृषि के उद्देश्य जैसे देखें तो कृषि के उद्देश्य से काफ़ी आपको क्या होती है, तो आपको उपजाऊ होती है। तो इसमें किसकी पाई जाती है कमी? तो नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है। इसमें जो भी खेती की जाती है उसमें नाइट्रोजन बाहर से यानी यूरिया के माध्यम से, खाद के माध्यम से आपको इसमें दिया जाता है। झारखंड के गठन के बाद बिहार में राज्यसभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? तो अभी वर्तमान में बिहार में राज्यसभा सीटों की संख्या की बात करें तो आपको 16 है। विधान परिषद की बात करें तो विधान परिषद सीटों की संख्या बिहार में कितनी है? 75 है। आपको विधानसभा की बात करें तो विधानसभा 243 है। लोकसभा की बात करें तो लोकसभा कितना है? लोकसभा 40 है। ठीक है, तो सबकी याद रखिएगा, लोकसभा 40, विधानसभा 243, विधान परिषद 75 और राज्यसभा 16। हम झारखंड की बात करते हैं तो झारखंड में आपको, झारखंड की बात करेंगे तो झारखंड में आपको राज्यसभा कितना है? राज्यसभा सीटों की संख्या है झारखंड में 6। ठीक है, लोकसभा कितना है यहाँ पे? लोकसभा है 14। ठीक है, आगे प्रश्न देखेंगे, युक्ति योजना बिहार सरकार के द्वारा कब प्रारंभ किया गया? तो ये आपको योजना पुराना, काफ़ी पुराना हो गया है, तो ये सब योजना नहीं पूछा जाएगा आपसे, क्योंकि अभी जो लेटेस्ट योजना चल रही है जल जीवन हरियाली योजना, कई तरह की योजनाएं, वो सब योजनाएं आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे, वो भी मैं आपको Current Affairs के माध्यम से कराऊंगा।
नौ नौ नालंदा महाविहार किसके लिए प्रसिद्ध था? तो आपको नौ नालंदा महाविहार था। महाविहार किसको कहा जाता था? आपको बौद्धों के रहने का जो स्थान होता था उसी को बिहार के नाम से जाना जाता था। ठीक है, तो देखेंगे बहुत सारे बिहार का आपको क्या किया गया था, स्थापना किया गया था, गठन किया गया था, जहाँ बौद्ध भिक्षुओं को रहने का निवास स्थान था। तो ये किस लिए प्रसिद्ध था? तो आपको पाली अनुसंधान, पाली जो भाषा थी, आपको बौद्धों की जो भाषा थी वो पाली भाषा थी और पाली अनुसंधान के लिए यह प्रचलित था। यूनानियों ने किसे अमित्र चेश या अमित्र घात अर्थात शत्रुओं का नाश करने वाला कहा? तो अमित्र डायरेक्ट पूछा जाता है कि अमित्र घात के नाम से किसको जानते हैं? बिंदुसार को जानते हैं, जो कि किस वंश से संबंधित था? तो आपको मौर्य वंश से संबंधित शासक था। यूनानी राजदूत एवं इंडिका का लेखक मेगास्थनीज किसके दरबार में पाटलिपुत्र आया था? ठीक है, तो मेगास्थनीज जो है किसके दरबार में आया था? तो आपको चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। जो है मेगास्थनीज का एक आपको पुस्तक है जिसका पूछा जाता है इंडिका के लेखक कौन है, तो है मेगास्थनीज। घोघा झील कहाँ स्थित है? तो घोघा झील आपको मनिहारी में स्थित है और मनिहारी कहाँ पे है? बिहार के कटिहार में स्थित है। ठीक है, खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? खरवार आंदोलन का जो है भागीरथी मांझी का नाम सुने होंगे आप लोग इतिहास में, इन्हीं के द्वारा यह शुरुआत की गई थी। सुदर्शन झील का निर्माण किस किसने कराया था? सुदर्शन झील का निर्माण आपको चंद्रगुप्त मौर्य ने पुष्यमित्र पुष्यगुप्त के द्वारा कराया गया था। चंद्रगुप्त मौर्य ने पुष्यगुप्त के माध्यम से करवाया था इसकी निर्माण। खोंड जनजाति बिहार के किस क्षेत्र में निवास करती है? तो खोंड जनजाति का मुख्य रूप से हम जो निवास स्थान देखें तो शाहाबाद क्षेत्र है, और शाहाबाद क्षेत्र जो है कहाँ है? आपको भोजपुर में है। ठीक है, भोजपुर की बात करें तो इसका भोजपुर क्या है? एक डिस्ट्रिक्ट है। अब इसका मुख्यालय कहाँ है भोजपुर का? भोजपुर जिला का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो आपको आरा में स्थित है। खुदा बख्श लाइब्रेरी की स्थापना कब हुई? तो अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, पाँच अक्टूबर अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में खुदा बख्श लाइब्रेरी की स्थापना कहाँ में किया गया है? आपको पटना में किया गया है। बिहार में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? मैंने बात किया लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? चालीस है, राज्यसभा सोलह है, विधानसभा दो सौ तैंतालीस और विधान परिषद यहाँ पर द्विसदस्यीय सरकार है तो विधान परिषद की संख्या पचहत्तर है। बिहारी बाबू के नाम से किस अभिनेता को जाना जाता है? आप सब जो है फिल्मी दुनिया से जो है आप लोग सब संबंध रखते होंगे और फिल्मी दुनिया में जो है आपको बिहारी बाबू के नाम से शत्रुघ्न सिन्हा को जाना जाता है, जो कि आपको इनका मुख्य रूप से पटना के ही निवासी हैं। इनकी घर की बात करें तो आपको नाला रोड में इनका अपना स्थानीय घर भी है।
18 से 29 अगस्त 2020 को बिहार प्रांतीय सम्मेलन कहाँ का बारहवां अधिवेशन कहाँ हुआ था? बिहार प्रांतीय सम्मेलन का बारहवां अधिवेशन कहाँ पर किया गया था? तो आपको भागलपुर में किया गया था। सभी मनुष्य मेरी संतान है, यह कथन किसका था? अशोक ने जो है, आपको अशोक के शिलालेख पढ़ेंगे तो अशोक ने अलग अलग शिलालेखों में अलग अलग तरह के वक्तव्य दिया था। उसी में एक कहा गया है कि सभी मनुष्य मेरी संतान है, अब इनकी रक्षा करना मेरा कर्तव्य है। ठीक है, तो ये किसका आपको कथन था? अशोक का था। छंदोग्य दस पद्धति नामक पुस्तक की रचना किसने की? छंदोग्य दस पद्धति नामक पुस्तक की रचना वीरेंद्र ठाकुर के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? वीरेंद्र वीरेश्वर ठाकुर के द्वारा किया गया था। ठीक है, पटना स्थित पत्थर की मस्जिद को अन्य किस नाम से जाना जाता है? पटना की जो है कौन सी मंदिर है? पत्थर की मस्जिद है, जो कि आपको कहाँ पे स्थित है? आपको इसको बात करें तो आपको पटना सिटी में स्थित है। ठीक है, इसको किस नाम से जाना जाता है? तो संगी मस्जिद के नाम से जाना जाता है। पत्थर की मस्जिद को संगी मस्जिद के नाम से जाना जाता है। Bharat wagon and engineering company limited कहाँ पर अवस्थित है? भारत वैगन लिमिटेड जो है आपको क्या है? आपको रेलवे की कोच बनाने वाली कंपनी है, जो कि कहाँ पर स्थित है? मोकामा पटना में स्थित है। गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी ली, आप लोग सब लोग पढ़ते होंगे, चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पढ़ते होंगे, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में पढ़ते होंगे। ये सब उपाधि आपको बहुत ही चर्चा में है। विक्रमादित्य की उपाधि किसको दिया गया है? तो आपको सबसे ज़्यादा जो प्रचलित हुआ था, सबसे फेमस जो राजा हुआ था आपको चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के नाम से प्रचलित हुआ था। आगे देखेंगे प्रश्न, ऋग्वेद में ऋग्वेद के किस मंडल के किस सूक्त में पहली बार वर्ण व्यवस्था का उल्लेख किया गया है? तो ऋग्वेद में हम पढ़ते हैं, वेदों की बात हम करते हैं तो वेदों को हम चार अलग अलग भाग में बांटते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो हम ऋग्वेद में जो है पढ़ते हैं कि ऋग्वेद के दसवें मंडल में, ठीक है, ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त की जो व्याख्या किया गया है, जिसमें आपको चार अलग अलग वर्णों का उल्लेख किया गया है, जिसमें आपको क्षत्रिय है, वैश्य है, शूद्र है, ठीक है, ब्राह्मण है, ये सभी का जो है उल्लेख आपको डायरेक्ट पूछा जाता है कि किस में किया गया, तो ऋग्वेद के दसवें मंडल में किया गया है। धर्मपाल के बाद पाल वंश का शासक कौन बना? ठीक है, क्योंकि पाल वंश की बात करते हैं तो पाल वंश का संस्थापक कौन था? पाल वंश के संस्थापक था आपको गोपाल। कौन था? पाल वंश के संस्थापक था गोपाल। के बाद आया तो आपको धर्मपाल। यहाँ पूछा जा रहा है कि धर्मपाल के बाद पाल वंश का संस्थापक कौन बना, तो आपको बना था देवपाल। ठीक है, इसके बाद आया था महिपाल। धर्मपाल ने किसको कनौज का शासक नियुक्त किया? धर्मपाल जब पाल वंश का शासक था उस समय कनौज का शासक नियुक्त किया था किसको? चक्रायुध को किया था, चक्रायुध को किया था।
अर्थव्यवस्था में विकासशील देशों के लिए रोलिंग प्लान, रोलिंग प्लान की अवधारणा सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? तो रोलिंग प्लान जो है आपको गुन्नार मिल्डर एक अर्थशास्त्री थे, उनके द्वारा आपको रोलिंग प्लान की शुरुआत की गई थी। भारत में रोलिंग प्लान कब शुरू किया गया था? तो 1978 में किया गया था, जिसमें प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई की सरकार थी। आप लोग को याद होगा कि जब आपातकाल लगाया गया 75 में, इसके बाद जैसे चुनाव हुआ तो इंदिरा गांधी जो है बुरी तरह से हार गई और वहाँ पे एक नए प्रधानमंत्री बने जिनका नाम था मोरारजी देसाई। तो उन्होंने 1978 में आपको रोलिंग प्लान लाया, जिनका जो है सूत्रधार अवधारणा की जो है आपको संरचना जो बनाया था वो आपको गुन्नार मिल्डर के द्वारा बनाया गया था। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की साक्षरता दर कितनी है? तो हम बिहार की बात करें तो बिहार की साक्षरता दर ऑल ओवर 63.82% है। कितना? 63.82% बिहार की साक्षरता दर है। पंद्रहवीं सदी में कौन सा नगर इस्लाम धर्म और संस्कृति का प्रमुख केंद्र था? कब? पंद्रहवीं सदी में। सदी पंद्रहवीं सदी की बात करते हैं तो पंद्रहवीं सदी मतलब कि चौदह सौ कुछ, ठीक है, चौदह सौ से पंद्रह सौ के बीच की ईस्वी को क्या कहते हैं हम? पंद्रहवीं सदी में रखते हैं। तो इसका मुख्य सांस्कृतिक केंद्र कौन था? आपको था जौनपुर। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार से किसने किया था? तो आपको वीर कुंवर सिंह ने किया था, जो कि इनका संबंध किस क्षेत्र से था? आरा भोजपुर से था। झारखंड में निर्माणाधीन कोयलकारो परियोजना से बिहार के किस जिले को सर्वाधिक लाभ मिलेगा? कोयलकारो परियोजना जो है आप देखेंगे तो झारखंड की हम बात करते हैं तो बिहार का जो है दक्षिणी वाला हिस्सा जो है बहुत सारे जो है स्टेट, हमको आपको रोहतास बात करते हैं और आपको औरंगाबाद बात करते हैं, तो ये सभी क्या है आपको झारखंड से पूरी तरह से बॉर्डर बनाता है। तो आपको कोयलकारो जो जल ये परियोजना जो है इससे सबसे ज़्यादा लाभान्वित कौन होगा? औरंगाबाद जिला, क्योंकि औरंगाबाद का जिला जो है आपको पूरी तरह से किससे सटा हुआ है? आपको झारखंड से सटा हुआ है। और कोयल नदी जो निकलती है आपको झारखंड से के बॉर्डर से निकलती है और वहाँ से निकल करके कहाँ आती है? बिहार की तरफ आती है। और वहीं से डैम बना करके कई नहरें निकाली गई हैं जो कि वर्तमान में इसे बिहार में सिंचाई की जाती है। भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था? तो योजना आयोग का गठन आपको 15 मार्च, ठीक है, 15 मार्च 1950 को किया गया था, जिसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो पदेन प्रधानमंत्री होते हैं। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होते हैं? पदेन प्रधानमंत्री होते हैं। अभी जो है योजना आयोग को हटा दिया गया है, इसी संस्था के स्थान पर आपको किस संस्था को लाया गया है? नीति आयोग की स्थापना की गई है प्रधानमंत्री मोदी द्वारा। और इसकी स्थापना कब किया गया? तो नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को की जाती है। कब? 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की जाती है, जिसके अध्यक्ष कौन होंगे? प्रधानमंत्री होंगे।
ठीक है, आगे देखेंगे बिहार राज्य खादी ग्रामोद्योग की स्थापना कब किया गया था? तो उन्नीस सौ छप्पन में किया जाता है। दस सौ पचास ईसा पूर्व के आसपास गंगा घाटी के किस जगह से लोहा मिलने के प्रमाण मिले हैं? तो आपको दस सौ पचास, ठीक है, दस सौ पचास जो है आपको एक हज़ार, हम क्या एक हज़ार का जो है एक हज़ार से बारह सौ ईस्वी का हम जब मध्यकालीन भारत पढ़ते हैं तो आपको क्या हो जाता है, मध्यकाल से जो है आधुनिक काल के दोनों बीच का जो समय है, इसका लास्ट पीरियड है, उसका शुरुआती पीरियड के आसपास उस समय आपको अतरंजी खेड़ा, अतरंजी खेड़ा कहाँ पे है? आपको उत्तर प्रदेश है, यहीं से आपको लोहा के प्रमाण मिला है। तृतीय विश्व आपदा जोखिम न्यूनीकरण सम्मेलन चौदह से अठारह दो हज़ार पंद्रह कहाँ आयोजित किया गया? यह प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि उस समय का Current Affairs का प्रश्न होगा, इसलिए प्रश्न आपको दिया गया है। झारखंड के गठन के बाद बिहार विधान परिषद के कुल सदस्यों की संख्या कितना है? अपने मैंने बताया पचहत्तर। अब जो झारखंड की बात करेंगे तो झारखंड में कितना है? झारखंड में विधानसभा सीटों की संख्या है इक्यासी। ठीक है, झारखंड की बात करते हैं तो यहाँ पे विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? इक्यासी है। लोकसभा की बात करते हैं तो चौदह है और राज्यसभा की बात करते हैं तो राज्यसभा की सीटों की संख्या छः है। और झारखंड में द्विसदनात्मक सरकार नहीं है वहाँ पे, इसलिए विधान परिषद का गठन नहीं किया गया है। ठीक है, तो बिहार, बिहार में बच गया कितना? पचहत्तर। आप लोग सब पढ़े होंगे कि विधान परिषद का जो है गठन जो किया जाता है आर्टिकल एक सौ उनहत्तर के अनुसार किया जाता है, जबकि विधान परिषद की संरचना की बात होती है तो वहाँ पे अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर के तहत किया जाता है। ठीक है, विधान परिषद की जो है अधिकतम संख्या पूछा जाता है, विधान परिषद की अधिकतम संख्या कितनी होगी? तो उस राज्य के विधानसभा सीटों की संख्या के वन बाई थर्ड से अधिक नहीं होगी। तथा न्यूनतम की बात करें तो न्यूनतम विधान परिषद सीटों की संख्या कितनी होगी? चालीस होगी। इसको भी ध्यान में रखिएगा। सोलह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को नमक कानून भंग करने के लिए पटना के किस स्थान को चुना गया? नमक कानून को भंग करने के लिए पटना में जो है कौन सा स्थान? न नखास पिंड, नखास पिंड को जो चुना गया था वहीं से इसका जो है विरोध किया गया था अंग्रेजों के लिए। सत्रह सौ अंठावन ईस्वी में किस कंपनी ने बिहार में सोरे के व्यापार पर एकाधिकार प्राप्त कर लिया? कब? सत्रह सौ अंठावन ईस्वी में किस कंपनी ने बिहार में सोरा, सोरा जो होता था उस पर व्यापार पर अधिकार कर लिया? अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी। ठीक है, विदेह के राजा ने निष्क या सुवर्ण या सतनाम उपहार में दिए, या कहाँ वर्णित है? देखिए निष्क क्या होता था, एक गले में पहनने वाला, पहले देखे होंगे आप लोग, पहले के लोग जो है इस तरह का पहनते थे चीज़ें, गले में पहनने वाला एक जो है हंसुली टाइप का होता था, वो आपको सोने का होता था, उसी को जो है यहाँ आपको उल्लेख किया गया है। तो इसका वर्णित कहाँ किया गया है? बृहनायक उपनिषद में किया गया है।
अठारह उनतीस अगस्त 2020 को बिहार प्रांतीय सम्मेलन के बारहवें अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया? 1920 में बिहार प्रांतीय सम्मेलन के बारहवें अधिवेशन की अध्यक्षता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा किया गया था, जो कि आपको इनका संबंध भी किससे था? बिहार राज्य से ही था। और बाद में जाकर के स्वतंत्र भारत में देखेंगे तो आपको स्वतंत्र भारत में या गणतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी बने। 1830 के दशक में पटना नगर किस धार्मिक आंदोलन का केंद्र था? तो यहाँ को पटना की बात करें तो आपको बहावी आंदोलन का बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ था? आपको पटना था, जिसमें कई सारे ऐसे मजरूहुल हक, ऐसे कई सारे ऐसे नेताओं थे इसमें जो है पार्टिसिपेट किए थे। और 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की कितनी प्रतिशत जनसंख्या नगरों में निवास करती है? तो बिहार की जो हम बात करें तो बिहार की नगरों में जनसंख्या करने का प्रतिशत जो है बहुत ही कम है, क्योंकि बिहार में हम देखें तो बहुत ज़्यादा ऐसे शहर डेवलप नहीं किए हैं जो कि आपको वहाँ पे लोग रह, जैसे हम बात करें राजधानी की पटना की, तो पटना के अलावा कोई और वैसे डिस्ट्रिक्ट को नहीं देखा जा सकता है। जैसे गया है तो गया भी उस तरह से डेवलप नहीं किया है कि बहुत सारे लोग जो है आपको गया में शिफ्ट हों। ज़्यादातर हर लोग को जो है अगर बाहर निकलना रहता है घर से, गांव से छोड़ करके, तो आपको शहर की ओर देखते हैं तो आपको राजधानी पटना को ही देखते हैं और पटना में ही आकर के शिफ्ट करते हैं, चाहे पढ़ने के लिए हो या और किसी कार्य के लिए हो। तो आपको 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की कितनी प्रतिशत जनसंख्या आपको निवास करती है शहर में? तो एकमात्र ग्यारह पॉइंट थ्री जीरो परसेंट। अभी भी जो है नब्बे प्रतिशत के आसपास, नवासी एटी नाइन प्रतिशत जो है जनसंख्या कहाँ रहती है? गांव में ही रहती है। तो बिहार की जो जनसंख्या है वो मुख्य रूप से ग्रामीण जनसंख्या के रूप में ही देखी जाती है। तो ये आज के जो प्रश्न थे 49, ऐसे मैंने क्या बोला कि मैंने प्रत्येक दिन 50 प्रश्नों का जो है संग्रह को आप लोगों के साथ आऊँगा आऊँगा और कम से कम समय में जो है ज़्यादा से ज़्यादा रिपीट यानी कि प्रश्नों को रिवीजन करने का कोशिश करूँगा, क्योंकि यहाँ पे डिस्कशन करने का उतना समय नहीं है और साथ साथ यहाँ पे उतनी स्पेस नहीं है कि मैं आप लोगों को डिस्कशन दे सकूँ। लेकिन कम से कम समय में जो है हो सकता है जितना मैं लिखने का कोशिश करता हूँ उससे ज़्यादा बोलने का कोशिश करता हूँ, क्योंकि यहाँ स्पेस कम होते हैं। तो आपको आप हमारी बातों पर ध्यान दीजिए और मैं जो बोलता हूँ उस चीज़ों को ध्यान से सुनिए, क्योंकि मैं बहुत सारी चीज़ों को बोल देता हूँ प्रश्न के माध्यम से, तो वो सब चीज़ों को भी आप सुनते रहिए और आप अपनी तैयारी को इसी तरह से बनाए रखिए। आप रिवीजन के तौर पर पढ़ते तो सब लोग हैं, लेकिन रिवीजन एक बहुत बड़ा मायने रखता है। और आप अपने ग्रुप में दोस्तों के साथ आप क्या करें, डिस्कशन भी करें, ठीक है, क्योंकि ग्रुप डिस्कशन जो होता है वो सबसे बेहतरीन तरीका है आपको इस कंपटीशन के आगे बढ़ने के लिए। तो मैं आज ये प्रश्नों को करा रहा हूँ और प्रत्येक दिन ऐसे ही पचास प्रश्नों को लेकर के कराऊंगा। और आपसे फिर मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि आप हमारे इस वीडियो को देखने के बाद आप क्या करें कि आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर सलाह दें, अपना विचार हमें ज़रूर जो है प्रकट करें कि आपके मन में क्या चल रही है। इस वीडियो को देखें तो इसमें आकर आपको कुछ कमी दिखता है या आपको लगता है कि नहीं इससे और बेहतर किया जा सकता है, तो आप हमें ज़रूर सलाह दें, राय दें। हमारी जो है पर्सनल भी कर सकते हैं या आप यूट्यूब चैनल के कमेंट बॉक्स में भी कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में और आप लोगों के मैं इस तरह से और भी प्रश्न लेकर के आऊँगा। साथ साथ मैं आपको Current Affairs का भी सेशन लेकर के आऊँगा, जिसके माध्यम से आपको जल्द से जल्द रिवीजन करा सकें। तो धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले।